Welcome back guys, आज की इस वीडियो में आपको हम Mechanical Engineering के जो 5th semester के स्टूडेंट हैं उनके एक और सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करने वाले हैं, जिसको पढ़कर आप आसानी से 45 प्लस मार्क्स गेन कर सकते हैं। जो आप आज का आपका सब्जेक्ट होने वाला है वह है आपका Production Management PM। इसमें आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सीरीज के बारे में बात करेंगे, जिसे पढ़िएगा और आसानी से पूरा 100% मार्क्स लेकर जरूर आइएगा। इस सब्जेक्ट की जो मैराथन क्लास है हमारे official app AKC TECHNICAL CLASSES पर उपलब्ध हो चुकी है। आप लोग हमारा official app AKC TECHNICAL CLASSES Google Play Store से डाउनलोड जरूर कर लें। ऐप का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे देंगे। जितने भी क्वेश्चन आपको यहाँ पर बताए जा रहे हैं उन सभी का सॉल्यूशन आपको मैराथन क्लास में देखने को मिलेगा। आपको बस उतने ही क्वेश्चन पढ़कर एग्जाम में जाना है, बाहर से आपको एक भी क्वेश्चन पढ़कर नहीं जाना है। अगर आप अच्छा नंबर पाना चाहते हैं तो बस उतने ही क्वेश्चन को पढ़कर जाइए और आसानी से बहुत ही अच्छा नंबर लेकर आइए। सो चलिए क्वेश्चन को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि पीपीसी को समझाइए तथा इसके फंक्शन को लिखिए। देखिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर साल इस टॉपिक से इस क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इस चैप्टर से, और 5 नंबर में पूरे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जब भी आपको production planning and control PPC के बारे में पूछे तो आप इसका advantage, disadvantage, importance, objective, function क्या होते हैं सब कुछ आपको लिखना पड़ेगा। उसके बाद ही यहाँ पर आपको 5 नंबर मिलेंगे। ओके गाइस, यहीं पर अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आपका कह रहा है planning, routing, loading, scheduling, dispatching तथा प्रोग्रेसिव पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो ये देखिए सब जो है पीपीसी के एक पार्ट होते हैं, इसको अलग-अलग टाइप से आपको डिफाइन करना है। तो हमने ऑलरेडी आपको लेक्चर के माध्यम से पढ़ा रखा है, तो लेक्चर का जो पूरा प्लेलिस्ट है इस वीडियो के हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। आप लोग सीरियल वाइज एक एक लेक्चर देख लीजिएगा। बहुत ही कम समय में आपको सब कुछ पढ़ाया गया है और लेकिन कम समय में बहुत ज़्यादा आपका कवर किया गया है। सो आप लोग अच्छे से सभी टॉपिक को क्लियर करते हुए ज़रूर पढ़िएगा। इसके पहले आपको बता दें, हमने आपको Automobile Engineering, हमने आपको machinedesign और थियरी ऑफ मशीन जो है इन तीन सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज प्रोवाइड कर रखी है। तो आप लोग यूट्यूब पर वीडियो देख लीजिएगा, सभी अभी रिसेंट में ही वीडियो अपलोड किए गए हैं। और आज आपका Production Management हो जाएगा, उसके बाद प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी हो जाएगा, ये सब आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ जो आपका एक IMED subject होता है, इसके प्रीवियस ईयर का पूरा सॉल्यूशन पेपर जो है वो भी हमने आपको प्रोवाइड कर रखा है, उसका आंसर सहित, जो कि हमारे यूट्यूब चैनल पर उपलब्ध है, आप लोग देख लीजिएगा उसको भी। ओके, और इसके आप लोग डालेंगे IMED by AKC, ठीक है, सॉल्यूशन पेपर, तो आपको IMED का पूरा सॉल्यूशन मिल जाएगा, जो प्रीवियस ईयर का सॉल्यूशन हमने आपको बता रखा है। और मैराथन क्लास की बात करें तो IMED का मैराथन क्लास, आपका Automobile Engineering का जो मैराथन क्लास है और जो आपका Production Management की क्लास है मैराथन क्लास, ये हमारे official app AKC TECHNICAL CLASSES पर उपलब्ध हो चुकी है। आप लोग जल्दी से ऐप को डाउनलोड करें और अपनी पढ़ाई शुरू कर दें।
अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि गैंट चार्ट एवं ब्रेक इवन चार्ट पर आपको टिप्पणी लिखना है। तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ये दोनों चार्ट हैं, दोनों चार्ट आपके हर साल पूछे जाते हैं। इसके एप्लीकेशन क्या होते हैं, इसके एडवांटेज क्या होते हैं, यूजेज क्या हैं, ये दोनों हर साल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे पिछली बार पूछा गया था कि गैंट चार्ट के बारे में आपको समझाना है, यह क्यों बनाया जाता है। तो आप लोग दोनों चार्ट अच्छे से पढ़िएगा और ये हमने आपको पढ़ा भी रखा है मैराथन क्लास में भी, ये सब आपको देखने को मिलेगा। एक एक टॉपिक को हमने कवर रखा है, इसलिए कह रहे हैं यहाँ पर जितने भी पंद्रह या बीस क्वेश्चन हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट बता रहे हैं, इनका पूरा सॉल्यूशन हमारे official app AKC technical classes पर उपलब्ध है। आप लोग उसको देखिए, समझिए और अपने एग्जाम में अच्छा कर कर आइए। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि ब्रेक इवन एनालिसिस से क्या होते हैं, आप इससे क्या समझते हैं, ब्रेक इवन पॉइंट का क्या महत्व होता है। तो देखिए ये चार ही क्वेश्चन आपके फर्स्ट चैप्टर से पूछे जाते हैं, लेकिन बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम के लिए। अगला जो आपका निरीक्षण वाले चैप्टर से है कि इंस्पेक्शन से आप क्या समझते हैं, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है। जैसे कि किसी भी चीज़ का हम लोग इंस्पेक्शन अर्थात निरीक्षण क्यों करते हैं, उसकी क्वालिटी चेक करते हैं, मार्केट में प्रोडक्ट को अगर लॉन्च करना है तो उसमें कमी है या नहीं है, ये सब देखने के लिए तो हम इंस्पेक्शन करते हैं, निरीक्षण करते हैं। तो इसकी आवश्यकता क्यों पड़ती है, इसके बारे में आपको पूरा लिखना है, ये सब हमने आपको पढ़ा रखा है। मैराथन क्लास में भी ये सब आपको देखने को मिलेंगी अगर आप मैराथन क्लास परचेज करते हैं तो। अगला क्वेश्चन कह रहा है क्वालिटी कंट्रोल में इंस्पेक्टर का क्या रोल होता है। अब देखिए क्वालिटी कंट्रोल में जो इंस्पेक्टर होते हैं, मतलब जो निरीक्षण करते हैं, जो इंस्पेक्टर होते हैं उसको हम निरीक्षणकर्ता बोलते हैं, तो उसका क्या रोल होता है। तो क्या रोल होता होगा, वही ना क्वालिटी चेक करते होंगे, मतलब सब कुछ उनकी एक एक क्वालिटी को कंट्रोल करते होंगे, इसमें क्या सही है क्या गलत है, ये सब तो देखते होंगे। तो हमने बताया है, पढ़ाया है मैराथन क्लास में, हमने लेक्चर भी लिया है, यूट्यूब पर उपलब्ध है, तो आप देखें तब समझ में आपको आएगा। प्लेलिस्ट ओपन कीजिएगा Production Management का, उसमें आपको चार चैप्टर तक के जितने भी टॉपिक हैं वो सब देखने को मिलेंगे। अगला कह रहा है निम्न पर टिप्पणी लिखने के लिए। तो देखिए टिप्पणी वाले क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, हर साल पूछे जाते हैं। पहला क्वालिटी कंट्रोल क्या समझ से क्या समझते हैं, दूसरा क्वालिटी एश्योरेंस क्या होता है, PF act and ESI act क्या होते हैं, इंडियन स्टैंडर्ड जो होते हैं नाइन थाउजेंड एंड फोर्टीन थाउजेंड क्या होता है, XRP and C chart का क्या उद्देश्य होता है, इसके बारे में भी आपके एग्जाम में पिछले साल ही क्वेश्चन पूछा गया था। टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट जो टॉपिक है ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस पे भी क्वेश्चन आपके हर साल रिपीट होते हैं और संजोग से पिछले साल यह क्वेश्चन भी पूछा गया था। तो एक भी क्वेश्चन जान लीजिए छोड़ने लायक नहीं है, एक भी क्वेश्चन, हर क्वेश्चन को आप पढ़िए समझिए, जहाँ पर फिगर की आवश्यकता पड़े वहाँ पर आप लोग फिगर भी जरूर बनाएं ताकि आपके जो नंबर हैं वो हाई आ सकें।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इंस्पेक्शन के जो टाइप होते हैं उसको आपको लिखना है। तो देखिए बहुत सारे टाइप्स होते हैं, फ्लोर टेस्ट टाइपिंग की जाती है आपका, इसमें एक आता है सेंट परसेंट इंस्पेक्शन क्या होता है, ये डायरेक्ट आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, सेंट परसेंट इंस्पेक्शन। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एक्सेप्ट एक्सेप्टेंस सैंपलिंग से क्या समझते हैं। जो प्रतिचयन की प्रक्रिया होती है उसमें आपके दो टाइप के होते हैं, एक सिंगल होता है एक डबल होता है। तो देखिए पिछले साल आपका सिंगल वाला पूछा गया था, सिंगल सैंपलिंग प्लान से आप क्या समझते हैं, हो सकता है इस बार डबल सैंपलिंग प्लान पूछ ले, लेकिन दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। अगर दोनों पढ़कर जाते हैं तो आपको क्या कमी हो जाएगी, कोई कमी नहीं होगी, दोनों पढ़ लीजिए। और एक चीज़ और है, मान लीजिए आपसे पूछ लेता है कि सिंगल सैम्पलिंग प्लान को समझाइए, बट आप पढ़कर गए हैं डबल वाला। देखिए एक ट्रिक बता रहे हैं, अगर एग्जाम में आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, तो भाई आप क्या करेंगे, क्वेश्चन को छोड़ के आएंगे तो आपको वहाँ पे जीरो नंबर मिलेगा, ठीक है। लेकिन जैसे पूछ लिया एग्जाम में कि सिंगल सैम्पलिंग प्लान को समझाइए तो आपको नहीं आ रहा है, आप छोड़ देंगे तो आपको जीरो नंबर मिलेगा। लेकिन अगर आप पढ़ के गए हैं डबल सैम्पलिंग प्लान वाला, आप डबल सैम्पलिंग, तो आप क्या कीजिए ना, जो सिंगल सैम्पलिंग प्लान है उसमें आप डबल सैम्पलिंग प्लान वाला आंसर लिख लीजिए, हो सकता है एक या दो नंबर तो मिल ही जाए। ये कब करना है, जब भी आपको कोई क्वेश्चन ना आ रहा हो उस कंडीशन में आप क्वेश्चन को छोड़ते हैं तो आपको जीरो नंबर मिलता है। लेकिन उस क्वेश्चन में किसी भी दूसरे क्वेश्चन का आंसर अगर आप कॉपी पेस्ट मार देते हैं, उसमें लिख देते हैं, तो हो सकता है एक या दो नंबर तो मिल ही जाए। छोड़ने से अच्छा है कुछ भर कर आइए, एक एक दो दो नंबर से तो आपके नंबर हाई होंगे। तो छोड़ना नहीं है, एक भी क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है, कुछ ना कुछ उसमें लिख कर आना है ताकि जो आपकी कॉपी है वो भरी भरी लगे और नंबर भी आपको अच्छे मिलें। अगला क्वेश्चन कह रहा है सिक्स सिग्मा रूल को समझाइए। देखिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सिक्स सिग्मा रूल, हर साल यह पूछा जाता है। इसमें आपके इस प्रकार से बनाया जाता है सिक्स सिग्मा रूल, इसमें आपकी इम्प्योरिटीज होती हैं, क्वालिटी इसमें चेकिंग होती है, तो इसको भी हमने ऑलरेडी पढ़ा रखा है, तो आप इस टॉपिक को पढ़िएगा। मैराथन क्लास में बहुत अच्छी तरह से ये सब टॉपिक कवर किए गए हैं। बहुत ही कम प्राइस में आपको मैराथन क्लासेस प्रोवाइड की जा रही हैं, जो कि आपके डेली के जेब के खर्च के बराबर है। सो आप लोग मैराथन क्लास ज्वाइन जरूर करें। सोच लीजिए अगर आपका बैक आ जाएगा तो आपको दो सौ रुपये देना पड़ेगा, अगर एक बैक आती है तो आपको दो सौ रुपये देना पड़ेगा। साथ ही साथ आपका यह लास्ट ईयर है, यह आपका लास्ट ईयर है और बैक आएगा तो समझ लीजिए मार्कशीट तो आपकी ख़राब हो ही जाएगी। इससे अच्छा है जो हाँ आपको बहुत ही कम प्राइस में डेली के जेब खर्चे के बराबर आपको मैराथन क्लास मिल रही है, आपके पूरा सिलेबस कवर हो जा रहा है, आपको अच्छे मार्क्स मिल जा रहे हैं, तो आप उसको परचेज कीजिए और क्लास को ज्वाइन कीजिए और अपने एग्जाम में अच्छा करके ज़रूर आइए। ओके, क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करें तो कह रहा है डिप्रिसिएशन अर्थात जो अवमूल्यन होता है उससे आप क्या समझते हैं। इसको गणना करने के लिए किसी भी एक मेथड को समझाइए। कोई भी एक मेथड आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है और स्पेशली जो पूछा जाता है वह आपका पूछा जाता है स्ट्रेट लाइन मेथड या सिंकिंग फंड मेथड। ये डायरेक्ट आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं कि डिप्रिसिएशन के लिए स्ट्रेट लाइन मेथड या सिंकिंग फंड मेथड को समझाइए। तीन ही मेथड हैं, इंपॉर्टेंट हैं ये तीनों और हर साल ये रिपीटेड क्वेश्चन है डिप्रिसिएशन वाला, ठीक है। इस पे न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी कभी-कभी आपके एग्जाम में पूछ लेता है। अगर अगले क्वेश्चन की बात करें तो कॉस्ट एस्टिमेटिंग एवं कॉस्ट कंट्रोल के जो एलिमेंट होते हैं वो क्या होते हैं, इसको समझाइए। अगला कह रहा है कॉस्टिंग एवं एस्टिमेशन में अंतर लिखिए। कॉस्ट एवं एस्टिमेशन में आपको डिफरेंस लिखना है, ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। कॉस्ट कंट्रोल क्या होता है, उसके कितने एलिमेंट्स होते हैं, ये भी एग्जाम में आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगला कह रहा है कि आपका मेंटेनेंस क्या होता है, मेंटेनेंस से आप क्या समझते हैं, इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, इसका एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या होता है। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार रिपीट होता है मेंटेनेंस वाला क्वेश्चन, रिपेयर एंड मेंटेनेंस। तो इसके जितने भी आपको ऑब्जेक्टिव समझ में आए, एडवांटेज डिसएडवांटेज, ये सब आपको अपने एग्जाम में लिख कर आना है। अगला कह रहा है कि मेंटेनेंस के जो टाइप्स होते हैं, देखिए आपसे अगर हम बात करें पिछले साल जो क्वेश्चन आपके इसमें रिपीट हुए थे वो आपका पूछा गया था ब्रेक डाउन के बारे में और रूटीन मेंटेनेंस, ऐसे पूछा था। निम्न पर टिप्पणी लिखी लिख दिया था routine maintenance and break down maintenance, लेकिन इसमें तीन और हैं और ये एक दूसरे से सब मिलते जुलते हैं, ठीक है। जब जब आप लोग पीपीसी पढ़ेंगे, ठीक, जब आप लोग यहाँ पे पीपीसी पढ़ेंगे तो जहाँ पर क्या होता है कि हर टाइप को आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे पीपीसी में आ, कि इसमें क्या होता है क्या नहीं होता है, कौन सा काम पहले किया जाता है कौन सा काम बाद में किया जाता है, तो ये सब आपको देखने को मिलेंगे। ओके, तो आप जैसे शेड्यूल का क्या काम है, ठीक है, और आपका शेड्यूल के बाद आपका रूटीन क्या होता है, लोडिंग क्या होता है, ठीक, अनलोडिंग क्या होता है। हमने आपको फर्स्ट चैप्टर के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया था, तो उससे रिलेटेड आपके मेंटेनेंस भी हैं, तो इसको हम इस तरह से कवर करते हैं। ओके, तो इसके बारे में आप लोग थोड़ा-थोड़ा ज़रूर पढ़िएगा। आगे बात करें अगर लास्ट चैप्टर की, तो कह रहा है कि latest air pollution control act जो है उसके बारे में आपको टोटल लिखना है कि जो latest air pollution control act था वह कब लागू किया गया था, इसके क्या-क्या काम थे, किसके लिए लागू किया गया था, ये सब आपको इसमें लिखना रहेगा। अगला जो आपका फैक्ट्री एक्ट 1948 है, ये भी बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो सकता है इस बार आपके एग्जाम में आ सकता है, क्योंकि इसमें क्या होता है जो भी लेबर होते हैं, ठीक, उसके क्या-क्या एक्ट थे, इसमें अगर लेबर को चोट लग जाती है तो क्या-क्या कंपनी को करना पड़ता है, उनके उनका काम, उनका इलाज, ये वो, मतलब सारा काम इसमें आपका देखा जाता है। तो आपका ये फैक्ट्री एक्ट में आते हैं। तो ये सब जब जो हमने मैराथन क्लास पढ़ा रखा है उसमें आपको टोटल विस्तार पूर्वक देखने को मिलेंगे, पूरा लिखा भी गया है और लिखते हुए पढ़ाया गया है ताकि आपको एक भी प्रॉब्लम ना आए समझने में। अगर आप अच्छे से समझते हैं तो अच्छे प्रकार से आप इसको कंप्लीट कर लेंगे। नेक्स्ट कह रहा है कि जो कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम था वह क्यों लागू किया गया था, इसके क्या क्या कार्य हैं, क्या क्या फंक्शन हैं, ये सब भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो आप इन सभी टॉपिक को अच्छे से ज़रूर पढ़िएगा। अगर कहीं कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमें Instagram पर भी फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। ओके गाइस, और हमारा official app Google Play Store से डाउनलोड ज़रूर कर लीजिए। Thank you.